Hello everyone, Vishali here, welcome back to my channel. So Valentine's Day week की ये ना गाइस फिफ्थ वीडियो है, तो आपने अगर इससे पहले वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो वैलेंटाइंस डे आने वाला है तो चेहरे पे हमें निखार भी चाहिए होगा और वो भी घर बैठे बैठे। तो बस इस वीडियो को आपको एंड तक ज़रूर देखना है। एंड गाइज नेचुरल इंग्रेडिएंट से अच्छा कुछ भी नहीं हो सकता हमारे फेस के लिए, मानते हो ना ये तो। तो बस हम सब नेचुरल तरीके से ही फेस पर ग्लो लाने वाले हैं आज। तो सबसे पहले फेस पैक से स्टार्ट करते हैं। अब भाई फेस पैक लगाना है तो बनाना भी पड़ेगा, तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कि इस फेस मास्क को हमें कैसे बनाना है। तो फेस मास्क के लिए सबसे पहले क्यूकम्बर जूस यानी कि खीरे का रस चाहिए होगा। तो मैंने खीरे को ग्रेट करके जूस निकाल लिया है एंड इसमें मैंने थोड़ा सा रोज़ वाटर भी ऐड करा था, जो शॉर्ट लेना मैं भूल गई। इसके बाद में मैंने ऐड किया है हनी और लास्ट में हम इसमें एलोवेरा जेल ऐड करेंगे। तो इन सब इंग्रेडिएंट्स को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब आते हैं इंटरेस्टिंग पार्ट की तरफ। अब ना इसमें जो वो फेस शीट मास्क आती है ना टेबलेट वाली, वो ऐड करेंगे। मैंने इस वीडियो में जो भी प्रोडक्ट यूज़ करे हैं ना, सबके ही लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। फेस मास्क लगाने से पहले ना फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना, because ये मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ स्टेप, ठीक है। गाइज ये शीट मास्क है ना अनएक्सपेंसिव है, आप जब चाहो अपने लिए कोई भी DIY face sheet mask ready कर सकते हो इससे। अब इस शीट मास्क को 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। आप चाहो तो फेस को नॉर्मल वाटर से भी वॉश कर सकते हो, बट मैं इसे ऐसे ही रहने देती हूँ। ओके, नेक्स्ट लिप्स के लिए मैं यहाँ पे वैसलीन का यूज़ कर रही हूँ। मैं नाइट में ना थोड़ा ज़्यादा वैसलीन, अ, लिप पे लगा के एंड फिर सो जाती हूँ। जब आप मॉर्निंग में उठोगे ना तो बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट से लिप, अ, लिप्स मिलेंगे आपको। नेक्स्ट, अ, स्टेप वैसे तो ऑप्शनल है, बट गाइस क्योंकि यहाँ पे हम ना वैलेंटाइन डे के लिए प्रेप कर रहे हैं ना, प्रेपरेशन कर रहे हैं ना, तो ये वाला स्टेप आप फॉलो कर लेना, स्किप मत करना। इससे ना आपको एक्स्ट्रा ग्लो, ग्लो मिलेगा फेस पे। सो मैं ना बादाम रोगन यूज़ करने वाली हूँ फेस ऑयल की जगह पे। एंड ये मेरी सेकंड बॉटल है, because जो फर्स्ट वाली थी उसमें सिर्फ थोड़ा सा रह गया था, तो मैंने ये वाला भी मतलब सेकंड बॉटल भी ऑर्डर कर ली। आपको बस थोड़ा सा अपने हाथ में लेकर ना ऑयल को अच्छे से फेस और नेक पे अप्लाई कर लेना है। इसके बाद में हम थोड़ा सा फैंसी कुछ करने वाले हैं, तो उसके लिए ना मैंने यहाँ पे फेशियल, फेशियल जो रोलर आता है ना वो लिया है। आज हम रोलर यूज़ करेंगे, तो रोलर से अच्छे से मसाज करेंगे ताकि जो ऑयल है ना वो अच्छे से हमारे स्किन में एब्जॉर्ब हो जाए और अपना मैजिक दिखाए। ये रोलर भी गाइस अनएक्सपेंसिव है, अंडर फोर हंड्रेड रुपीज़ में I think आ गया था।
एंड इसके बाद में आ, बारी आती है डीआईवाई मॉइस्चराइज़र। तो भाई डीआईवाई बोला है यानी बिल्कुल सही गैस किया आपने, इसे बनाना भी पड़ेगा। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाना है। तो इसके लिए आपको एक एम्प्टी यू नो कंटेनर या फिर डब्बी जो बोलते हैं वो चाहिए होगी। तो इसमें मैंने सबसे पहले ऐड किया है एलोवेरा जेल, फिर ऐड किया है ग्रीसलिन एंड लास्ट में विटामिन ई ऑयल। इसको ना अच्छे से मिक्स करेंगे एक मिनट तक। मिक्स करने के बाद में बस हमारा डीआईवाई मॉइस्चराइज़र रेडी है गाइस, सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट्स से। अब आपको बस इसको थोड़ा सा अपने फेस पे अप्लाई करना है, मतलब नेक पे भी है ना <laughs> अच्छे से अप्लाई कर लो। एंड जब आप मॉर्निंग में उठोगे ना तो आपको ना बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट सा and glowing and hydrating skin मिलने वाली है। गाइज ये डीआईवाई मॉइस्चराइज़र आपने एक बार यूज़ करना शुरू कर दिया ना तो मैं गारंटी देती हूँ कि आप ना अपने जो दूसरे एक्सपेंसिव वाले मॉइस्चराइज़र है ना उनको भूल जाओगे। गाइज सारे प्रोडक्ट के परचेज लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ये वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो लाइक किए बिना मत जाइएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही और अमेजिंग वीडियोस के लिए। सो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Children bye, take care.